राधे राधे मित्रों, मैं Sonia Bhatia आज आपका फिर से स्वागत करती हूँ अपने इस YouTube channel Aastha aurjyotishgyan में। गलती से भी घर की छत पर ना रखें यह Panch Cheejen, वरना कंगाली है तैयार। मित्रों, घर की छत पर हम कभी-कभी सोचते हैं कि हम कुछ ऐसा सामान रखें जो हमें नहीं चाहिए, क्योंकि घर में जगह कम पड़ जाती है या कुछ ऐसा सामान होता है जो घर में जगह घेरे रखता है तो उससे घर खराब गंदा लगने लग जाता है। तो हम लोग सोचते हैं कि ये सामान तो हमको चाहिए नहीं है तो घर की छत पर रखा है। लेकिन आपको घर की छत पर जब भी आप कोई सामान रखें तो आपको पांच ऐसी चीज़ों का ध्यान रखना है जो आपको भूलकर भी घर की छत पर नहीं रखना। अगर वह चीज़ें आप घर की छत पर रख देते हैं तो आपको हमेशा कंगाली का samna karna पड़ेगा, घर में आर्थिक स्थिति हमेशा कमज़ोर रहेगी। तो चलिए मित्रों, जानते हैं वह क्या चीज़ें हैं जो घर की छत पर हमें भूल से भी नहीं रखनी चाहिए। कई बार एक छोटी सी गलती हमारा बड़ा नुकसान करवा देती है। जाने अनजाने में हम छत पर ऐसी चीज़ों को रख देते हैं जो बाद में हमारी कंगाली का कारण बन जाती है। वास्तु दोष इंसान के जीवन में बड़ी समस्याएं लेकर आते हैं, इसलिए शुभ या मांगलिक कार्य, नई चीज़ों के निर्माण और घर के सामान के रख रखाव में इसका विशेष ख्याल रखा जाता है। घर में vaad vivad से लेकर रुपए पैसे की तंगी वास्तु दोष के परिणाम हो सकते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार हमारे घर की छत पर रखी कुछ खास चीज़ें नकारात्मक ऊर्जा के प्रभाव को बढ़ाती है। ये घर में कलेश, vaad vivad और आर्थिक समस्याओं को बढ़ावा देती है। इसलिए छत पर इन चीज़ों को रखना बहुत अशुभ माना जाता है। आइए आज जानते हैं कि छत पर कौन सी चीज़ें रखने से वास्तु दोष होता है। पहला, Bans. छत पर कभी भी Bans या Bans से बनी चीज़ें ना रखें। ऐसा करने से घर का माहौल हमेशा बिगड़ा रहता है। कोशिश करें कि ऐसी चीज़ों को स्टोर रूम या घर से बाहर ही रखा जाए। jang laga saman. घर की छतों पर कभी भी लोहे का जंग लगा हुआ सामान नहीं रखना चाहिए। इसके कारण होने वाले वास्तु दोष आर्थिक मोर्चे पर अपनी मुश्किलों, अपनी मुश्किलें बढ़ा सकते हैं। घर की छत पर लोहे का jang laga saman रखने से शनि भी नाराज होते हैं। Kantedar podhe. वास्तुशास्त्र के अनुसार घर की छत पर भूल कर भी Kantedar podhe ना रखें। ये व्यक्ति की तरक्की में बाधाएं पैदा करते हैं। आपको छत पर कैक्टस जैसे पौधे नहीं रखने चाहिए।
tute hua gamle. अक्सर आपने देखा होगा कि कुछ लोग घर की छतों पर टूटे हुए गमलों में पौधारोपण करते हैं। वास्तव में ऐसा करना गलत बताया गया है। छत पर रखे हुए gamle दुरुस्त और अच्छी स्थिति में होने चाहिए। Jhadu. घर की छत पर कभी भी Jhadu ना रखें। ऐसा कहते हैं कि खाली छत पर Jhadu रखने से माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती है। शास्त्रों में लक्ष्मी को धन की देवी कहा गया है। इनके नाराज होने से सुख समृद्धि पर बुरा असर पड़ता है। चलिए मित्रों, आज हमने जाना कि घर की छत पर कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें भूलकर भी घर की छत पर नहीं रखना चाहिए, नहीं तो घर की आर्थिक स्थिति कमज़ोर होती है और घर में कलेश और vaad vivad बढ़ते जाते हैं। तो अब मैं Sonia Bhatia आपसे विदा लेती हूँ। विदा लेने से पहले बता दूँ कि मेरे Aastha aurjyotishgyan के दर्शक अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं तो मैं मात्र पाँच सौ रुपये में उनकी कुंडली का विश्लेषण करूँगी। यह डिस्काउंट मैंने आपको जनवरी तक दिया हुआ है, क्योंकि जनवरी माह आ रहा है, नया साल शुरू होने ही वाला है, तो सभी लोगों को ज़रूरत होती है कि वह जाने कि नया साल उनके लिए कैसा आ रहा है। और इसके साथ साथ अगर कोई अपनी समस्या का ज्योतिषीय उपाय चाहता है तो वह मुझे कमेंट बॉक्स में अपनी समस्या लिखकर भेज सकते हैं, लेकिन वह समस्या कुंडली से रिलेटेड नहीं होनी चाहिए। कुंडली से रिलेटेड समस्या अगर आपको हल करवानी है तो आप मुझे व्हाट्सएप पर अपना डेट ऑफ बर्थ, टाइमिंग वगैरह लिखकर भेजिए और उसके साथ आप मेरे को गूगल पेमेंट करिए पाँच सौ रुपये, तो उसके बाद मैं आपकी कुंडली का विश्लेषण करूँगी। इसके अलावा अगर आपको अपनी किसी समस्या का हल चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हैं, मैं उस पर वीडियो बनाकर आपको उसका ज्योतिषीय उपाय बताऊंगी। अब मैं Sonia Bhatia आपसे विदा लेती हूँ। अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे इस यूट्यूब चैनल Aastha aurjyotishgyan को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं ऐसे विषयों पर जो Jyotish से संबंधित हैं आपके लिए बना पाऊँ और आपको समय-समय पर ऐसी चीज़ों से अवगत कराऊँ जो आपको नहीं पता और भूल से आप वो चीज़ें करते हैं। तो चलिए मित्रों, अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। धन्यवाद मित्रों।